हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सभी लोग आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके 35th कॉन्वोकेशन के बारे में अगर आपने अपने डिगरी कंपलीट कर ली है और आपको आपका प्रोविजनल सर्टिफिकेट और मार्क सीट मिल गई है इसके बाद आपको आपकी ओरिजिनल डिगरी नहीं मिली है तो इसके लिए आपको 35th कॉन्वोकेशन के लिए अपलाई करना होगा यहां पर जब आप आते हैं तो यहां पर आपको नजराएगा Online Registration for 35th Convocation आपको यहां पर क्लिक करना है जब आप यहां आपर क्लिक करते हैं तो यह आपका पोर्टल ओपन हो जाता है अब ये 35th Convocation क्या है तो अगर आप अपनी degree complete कर लेते हैं यानि grade card में आपके सारे marks update हो जाते हैं वहाँ आपर completed so होता है यानि आपका जो भी program है वो complete हो गया है इसके बाद आपका जो provisional certificate और marks seat है वो by post आपके घर आ जाता है इसके बाद आपकी original जो degree है वो आपको convocation के थुरू मिलती है अब ये convocation में आपको कैसे registration करना होता है तो अभी 35th Convocation जो है वो March April 2022 में लिया जाएगा और इस convocation में कौन-कौन से student है जो eligible है तो जिस students ने December 2020 में और June 2021 के term and exam complete कर लिया अपना program तो वो student इस convocation के लिए eligible है इसके साथ साथ यह आपर ये भी बताया गया है कि आपका जो convocation है वो virtual mode या convocational mode दोनों तरह से हो सकता है ये सारी चीजे depend करती है आपके COVID को ले करके उस टाइम situation कैसी रहती है अगर situation ठीक रही तो आपका convocation जो है वो लिया जाएगा offline और अगर नहीं रही तो आपका convocation online होगा और आपको जो degree है आपको वो आपकी degree regional center पर दे दी जाएगी इसके बाद by post आपके घर पर आ जाएगी यहाँ पर यह भी लिखा हुए the student shall have to attend the convocation and collect the certificate regional center where the student belong to or not any other regional center कि जो भी student attend करते हैं convocation को तो वो अपना जो certificate है वो कहां से collect करें regional center से जो भी उनका regional center किसी दूसरे regional center में ना जाए student will be given option to attend convocation in person और receive degree diploma by post आप इसे by post भी collect कर सकते हैं यहाँ पर लिखा all the students are required to fill their present address आपको अपना address जो है वो present address डालना है जिससे कि आपके by post में कोई भी problem ना है जब आपका by post आपका certificate जाएगा तो उसमें कोई भी problem ना है इसके साथ साथ यहाँ पर आपको बताया गया है कि इसके लिए आपको कितने रुपए पे करने होंगी जैसा कि यहाँ पर बताया गया है please register below online registration सबसे पहले तो आपको इसके लिए online registration करना होगा और यह online mode होगा आपको fees कितनी देनी यहाँ पर तो यह fees जो है आपको 600 जाएगी PhD, MPH, Master degree, Bachelor degree, PG diploma, diploma program के लिए आपकी 600 fees है इसके साथ साथ PG certificate और certificate program इनके लिए आपकी 200 रुपए fees होगी आपको 200 रुपए चार्ज देने होगी यहाँ पर आप यह fee जो है वो debit card और net banking से कर सकते हैं इसके साथ साथ आप fees pay कर देते हैं और आपकी slip generate नहीं होती है तो आपको wait करना है 48 hours इसके बाद आपको यह click here पर click करके अपनी जो slip है वो वहाँ से आप print उसका निकाल सकते हैं और अगर आपको कोई भी problem है तो यहाँ पर number दिये गए हैं अगर आपकी fees pay हो जाती है अगर कोई भी discrepancy है तो यहाँ आपर number दिया गया है mail ID दी है आप यहाँ से contact कर सकते हैं और अगर आपको convocation से related कोई भी query है तो आप इस mail ID पर mail कर सकते हैं यहाँ पर बताया गया MBA, MCA, MCOM यह जो आपके program है इसके लिए 600 आपकी fees होगी जो भी certificate है आपके या कोई भी program है आपका तो सभी के लिए आपका 600 रुपीज चार्ज होगा इसके बाद आपको क्या करना आपको यहाँ पर declaration पर टिक करना है declaration पर टिक करना है, जब आप इसपर क्लिक करते हैं तो आपका जो portal है वो अपन हो जाएगा, यहाँ से आपको क्या करना है, लॉग इन करना है, अगर आप न्यू यूजर है न्यू स्टू× रजिस्टेशन पर आपको क्लिक करना है जब आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, पे होने के बाद आपकी जो sleep है वो generate हो जाएगी इसके बाद आपको convocation के लिए wait करना है जब भी आपको convocation होगा offline वहाँ से आपका certificate और degree जो भी है आपको वहाँ से मिलेगी तो दोस्तों I hope आपको ये video समझ आई होगी कि कैसे आपको convocation के लिए apply करना है दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करें अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा share करें और अगर आपको वीडियो से related कोई भी doubt है तो आप मुझे मेरे instagram या telegram पर follow करके अपना doubt clear कर सकते हैं धन्यवाद